नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Swapnil sagar jain Niramay homeopathy के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं डस्ट एलर्जी और पोलन एलर्जी के बारे में, यानी कि धूल से होने वाली एलर्जी और पराग कणों से होने वाली एलर्जी जो होती है, जिसके कारण बहुत सारे लोगों को बड़ी ही जबरदस्त तरह की सर्दी जुकाम होने की शिकायत रहती है। तो इन दोनों ही बीमारियों में हम किस होम्योपैथिक दवा का उपयोग कर सकते हैं, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। अब ये जो दवा है दोस्तों, इसके अलावा भी होम्योपैथी में बहुत सारी दवाएं आती हैं जो कि मरीज के लक्षणों के आधार पर दी जाती हैं। लेकिन जब कभी ऐसा हो कि किसी भी मरीज में कोई स्पेसिफिक लक्षण किसी मेडिसिन का दिखाई ना दे रहा हो और उसकी जो कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो, आंखों से लगातार उसको पानी आ रहा हो, ज़बरदस्त उसको छींकें आ रही हों, आंखें उसकी लाल पड़ गई हों, गले में उसको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा हो, नाक से पानी निकल रहा हो, तब इस कंडीशन में हम इस मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं। इस मेडिसिन का नाम है दोस्तों justicia adhatoda. Homeopathic medicinal system में जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब किसी बीमारी से कोई व्यक्ति परेशान है, खास तौर से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी कि हमारे श्वसन तंत्र की जो बीमारी है, हमारी नाक से संबंधित, हमारे गले से संबंधित, हमारे फेफड़ों से संबंधित, ट्रैकिया से संबंधित, ब्रोंकाई से संबंधित, इस तरह की किसी भी बीमारी में जब भी किसी मेडिसिन के खास लक्षण कभी दिखाई नहीं दे रहे हों, तब हम justicia adhatoda का उपयोग करते हैं और इस मेडिसिन से ये जितने भी केसेस होते हैं लगभग लगभग सभी में काफी अच्छा इंप्रूवमेंट, काफी अच्छे रिजल्ट देखने में मिलते हैं। अब इसके जो प्रमुख सिम्टम होते हैं वो यही है कि जब भी कोई व्यक्ति धूल के संपर्क में आता है, पोलन के यानी कि पराग कणों के संपर्क में आता है, तो तुरंत ही उसको सर्दी हो जाती है, छींकें आना शुरू हो जाती हैं, सिर दर्द उसका होने लगता है, आंखों में लालपन आने लगता है, आंखों में इचिंग होने लगती है, खुजली चलने लगती है, नाक से पानी बहने लगता है, गले में बहुत ज़्यादा दर्द की शिकायत होती है। इसके अलावा यदि हम इसकी छाती से संबंधित symptoms को देखें तो इसको सीने में सफोकेटिव फीलिंग होती है। सफोकेटिव फीलिंग मतलब ऐसा लगता है कि उसके फेफड़ों तक हवा पहुंच ही नहीं पा रही है, जैसे फेफड़ों को किसी ने जकड़ के रखा हुआ हो, और सांस ना ले पाने की स्थिति के कारण उसको बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। बिल्कुल ऐसा लगता है उसको कि जैसे अब वो मरने वाला है। तब इस तरह के जो सिम्टम है, जैसे कि कोई व्यक्ति है वो धूप धूल में गया और धूल में जाने के कारण उसको तुरंत छींकें आना शुरू हो गई, तब उस कंडीशन में ये जो डस्ट एलर्जी है और पोलन एलर्जी है, इसके लिए justicia adhatoda लगभग लगभग एक स्पेसिफिक मेडिसिन है जिसका उपयोग हम बड़ी आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, जिन लोगों को asthma की शिकायत है यानी कि दमा की शिकायत होती है, और ये जो दमा का अटैक होता है ये धूल के संपर्क में आने से बढ़ता है। सामान्यतः सबसे पहले जो शुरुआत होती है वो सर्दी खांसी से ही होती है, लेकिन जब फेफड़ों में बहुत लंबे समय तक इन्फ्लेमेशन हो जाता है, बहुत लंबे समय तक सूजन हो जाती है, तब उस व्यक्ति को asthma यानी कि दमा की शिकायत हो जाती है। और दमा का जब भी जो शुरुआत होगी, यदि वो धूल से है या पराग कणों से है, तब उन केसेस में justicia adhatoda जो होगी वो उसकी 100% इफेक्टिव रेमेडी है। तो इस तरह दमा के जो केसेस हैं वो भी इससे पूरी तरह ठीक हो जाते हैं। यदि किसी को धूल के कारण या पॉलन के या, या जिसे कि पराग कण कहा जाता है उसके कारण यदि एलर्जी के कारण उसको asthma यानी कि दमा निकल के आ रहा है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, गले में बहुत ज़्यादा म्यूकस बन रहा है यानी कि कफ बन रहा है और टेनेशियस है यानी कि गले में चिपका हुआ है और खांसी बहुत ज़्यादा चल रही है, सूखी खांसी है, खांस नहीं पा रहा है ढंग से, और जब वो निगलने की कोशिश कर रहा है उस म्यूकस को, उस कफ को निगलने की कोशिश कर रहा है तो गले में बड़ा ही दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, खासतौर से एम्प्टी स्वेलोइंग करने पे यानी कि केवल थूक को निगलने में उसको बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो ये जो सारे symptoms हैं दोस्तों, ये सारे symptoms justicia adhatoda को इंडिकेट करते हैं होम्योपैथिक सिद्धांतों के अनुसार। तो यदि कोई व्यक्ति आपको ऐसा दिखाई दे जिसे कि धूल के कारण या पराग कणों के कारण एलर्जी की शिकायत हो जाती है और उस एलर्जी के जो प्रमुख लक्षण हैं वो हैं छींकें बहुत ज़्यादा आना, नाक से पानी आना, आंख से पानी आना, आंखों में लालपन रहना, आंखों में जलन पड़ना, खुजली चलना, बहुत ज़्यादा गले में दर्द होना, चेस्ट में सफोकेटिव फीलिंग होना यानी कि सांस ना ले पाना, खाना या थूक निगलने में खास तौर से बहुत ज़्यादा गले में दर्द होना, सूखी खांसी चलना और गले में कफ का जम जाना और वो कफ जो है उसे निकालने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होना, तब इन सारे symptoms में आप justicia adhatoda उस मरीज को दे सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। तो अगर हम इसकी पोटेंसी की बात करते हैं तो हमें जनरल जो एक्यूट केस है यानी कि शुरुआती अवस्था जो है बीमारी की, उस समय हमें justicia adhatoda की 30 पोटेंसी लेके आना है और इसकी दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर में और दो बूंद शाम को देना है। डायरेक्ट जीभ पे रख दीजिए, पानी वानी की ज़रूरत सामान्यतः नहीं पड़ती है। यदि किसी को टेस्ट में कोई खराबी लगती हो तो फिर वो एक दो चम्मच पानी में मिला के भी पी सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये ध्यान रखना है कि दवा हमेशा खाली पेट खाना है, बिल्कुल ध्यान से, और दवा खाने के आधे घंटे पहले से आधे घंटे बाद तक कुछ भी नहीं खाना है, इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। तो इस तरह कंटिन्यू यदि हम उसको सात आठ दिन दे देते हैं तो उसकी जो शुरुआती लक्षण होते हैं वो वहीं के वहीं पूरी तरह जड़ से खत्म हो जाते हैं। अब यदि कोई व्यक्ति ऐसा है जिसको कि काफी लंबे समय से यानी कि पांच साल हो गए, दो साल हो गए, दस साल हो गए, धूल से एलर्जी है, मिट्टी से एलर्जी है, पोलन से एलर्जी है, बहुत सारा ट्रीटमेंट करा लिया, कहीं कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तब उसको क्या करना है कि justicia adhatoda की वन एम की पोटेंसी लेके आना है और वन एम की पोटेंसी की चार बूंद उसको हर पंद्रह दिन में एक बार पीना है।
यानी कि केवल एक बार जीभ पे रख ली जब कुछ खाया पिया ना हो, पंद्रह दिनों में एक बार। ऐसे उसको कंटिन्यू छह आठ डोज लेने हैं, यानी कि तीन चार महीने में उसके ये छह आठ डोज पूरे होंगे, हर पंद्रह दिन में एक बार जब वो लेगा तो। तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे जो उसके symptoms हैं वो एकदम से तो ठीक नहीं होगा, लेकिन तीन चार महीनों के इस पूरे पीरियड में वो पूरी तरह उसकी जो बीमारी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी। तो ये जो दवा है दोस्तों justicia adhatoda, ये आपको किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे बड़ी आसानी से मिल जाएगी। आप इसका यूज करना शुरू कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।